हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका ट्रेनिंग क्वारी पर। और आज की ट्रेन जानकारी में अयोध्या धाम के लिए Bhatinda से अप्रूव ट्रेन के साथ साथ जो Bhatinda को एक और ट्रेन मिल गई है, इन दोनों के बारे में डिटेल में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप चैनल पर नहीं हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि रेलवे की कोई भी लेटेस्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप जानते हैं अयोध्या धाम जंक्शन फेज़ वन का जो है वो उद्घाटन आज किया गया है माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा। तो इसके बाद जो यहाँ आने वाले श्रद्धालुओं की संख्या को देखते हुए रेलवे का प्लान है कि हर एरिया से जो है प्रांत से या शहरों से कुछ भागों से देश के इस अयोध्या धाम जंक्शन को जोड़ा जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो श्री राम मंदिर के दर्शन के लिए यहाँ पे आसानी से आ सकें। और इसके लिए प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। और पिछले दिनों मैंने आपको एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि Bhatinda जंक्शन तक फरक्का एक्सप्रेस का विस्तार किया जा सकता है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और फाइनली क्या हो रहा है कि अयोध्या धाम जंक्शन के लिए उस ट्रेन का अप्रूवल Bhatinda के लिए मिल गया है। उसके साथ ही साथ एक और ट्रेन जो फरक्का एक्सप्रेस का दूसरा रूट है चलती है, उसका विस्तार भी Bhatinda तक किया जा रहा है। देखिए फरक्का एक्सप्रेस जो है वो मालदा से दिल्ली के बीच में चलती है दो रूट से। चौदह हज़ार चार सौ तिरासी और चौरासी का जो नंबर है वो Ayodhya Cantt के रास्ते चलता है, जो थोड़ा सा चालीस किलोमीटर लंबा है, जबकि गाड़ी संख्या तेरह हज़ार चार सौ तेरह और चौदह जो है वो वाराणसी से लखनऊ के बीच में जो है वो सुल्तानपुर के रास्ते आती है, जो कि थोड़ा शॉर्ट रूट है। अगर दोनों रूट की बात की जाए तो लगभग चौदह सौ तेईस और चौदह सौ चौंसठ किलोमीटर का रूट रहता है, बयालीस से तैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार दोनों ट्रेनों की अट्ठावन से उनसठ होल्ड दोनों ट्रेन लेती है। जो ट्रेन हफ्ते में तीन दिन चलती है वो सात पैंतीस में मालदा से चलकर सुल्तानपुर के रास्ते तीसरे दिन नई दिल्ली, पुरानी दिल्ली पहुंचती है चार पचपन पे, जबकि अयोध्या के रास्ते आने वाली ट्रेन जो है वो चौदह सौ चौंसठ किलोमीटर का रूट तय करती है। ये ट्रेन भी सात पैंतीस पर चलती है हफ्ते में चार दिन, और ये ट्रेन भी तीसरे दिन सुबह जो है वो पुरानी दिल्ली जंक्शन पहुंचती है। हालांकि पहले रेलवे की तरफ से तेरह हज़ार चार सौ तिरासी और चौरासी को एक्सटेंड किया जाना था, लेकिन अब दोनों ट्रेनें एक्सटेंड होंगी। ये फिलहाल ये ट्रेन जो है L H B coach composition के बाईस कोच कंपोजिशन के साथ चलती है, जिसमें आपको AC two tier, AC three tier, AC three tier economy, pantry car, sleeper और साधारण श्रेणी के कोच मिल जाते हैं। लेकिन एक बात और भी इंटरेस्टिंग है कि दिल्ली से Bhatinda के बीच में भी दो अलग अलग रूट से चलेगी। जो ट्रेन अयोध्या के रास्ते आएगी वो ट्रेन Rohtak के रास्ते, जबकि जो ट्रेन सुल्तानपुर के रास्ते आएगी वो सोनीपत के बाद गोहाना होती हुई Jind जाएगी और Jind से Bhatinda के बीच में सेम रूट रहने वाला है। तो पहली बार ट्रेन होगी कि Bhatinda से डायरेक्ट सोनीपत शॉर्ट रूट से गोहाना के रास्ते भी पुरानी दिल्ली के लिए ट्रेन मिलेगी। देखिए इसका सर्कुलर रेलवे की तरफ से जारी कर दिया गया है। तेरह हज़ार चार सौ तेरह ये ट्रेन मालदा से चलकर हफ्ते में तीन दिन जब चार बजकर पचपन मिनट पर पुरानी दिल्ली पहुंचेगी तो वहाँ पाँच बजकर पाँच मिनट पर रवाना होगी। ट्रैक्शन चेंज नहीं होगा, इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव से आगे आएगी। और ये ट्रेन जो है वो नरेला, सोनीपत, गोहाना, Jind, उचाना, नरवाना, टोहाना, जाखल, बरेटा, बुलाडा, मानसा और मोड़, ये काफ़ी सारे स्टॉपेज इसमें दिए गए हैं। उस होते हुए ट्रेन ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पे जो है Bhatinda पहुंचेगी और ये ट्रेन जो है वो तीन बजे वहाँ से चलने के बाद सेम स्टॉपेज लेते हुए रात को नौ बजकर चालीस मिनट पे जो है वो पुरानी दिल्ली और वहाँ से नौ बजकर पचास मिनट पे चलने वाली है।
दिल्ली से लेकर फरक्का तक के टाइम टेबल में कोई भी परिवर्तन फिलहाल देखने को नहीं मिलेगा। आने वाले समय में इसमें परिवर्तन रेलवे की तरफ से किया जा सकता है। दूसरी ट्रेन की बात करूँ तो हफ्ते में चार दिन चलेगी। ये ट्रेन जो है वो अयोध्या के रास्ते आएगी। ये ट्रेन भी चार पचपन पे जब दिल्ली आएगी तो वहाँ पाँच पाँच पे रवाना होकर केवल Rohtak जींद जाखल, देखिए इस केवल तीन ही ठहराव दिए गए हैं और इस ट्रेन का टाइमिंग जो है वो ग्यारह पंद्रह के बजाय दस बजे रखा गया है और शाम को ये ट्रेन जो है वो चार बजकर पच्चीस मिनट पे चलेगी, नौ चालीस पे पहुंचेगी पुरानी दिल्ली, वहाँ से नौ बजकर पचास मिनट पे रवाना हो जाएगी। तो ये आप साफ देख सकते हैं कि Bhatinda तक दोनों ट्रेनों को विस्तार कर दिया गया है, लेकिन अयोध्या के लिए जो ट्रेन मिलेगी वो केवल Rohtak जींद जाखल रुकेगी हफ्ते में चार दिन के लिए, जबकि जो ट्रेन जो है वो सुल्तानपुर के रास्ते जाएगी। हालांकि उससे आप लखनऊ तक जा सकते हैं जो कि काफ़ी नज़दीक रेलवे स्टेशन पड़ता है अयोध्या के लिए। वो ट्रेन जो है वो छोटे बड़े स्टेशनों, सभी स्टेशनों पर ठहराव लगभग करेगी, जो कि एक मेल एक्सप्रेस ट्रेन जो है वो Rohtak जींद जाखल सेक्शन पे करता है। तो ये आज की छोटी सी रेल अपडेट थी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें। वीडियो से संबंधित कोई इंक्वायरी सुझाव तो आप मुझे कमेंट करें। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लें। मिलता हूँ आपसे रेलवे किसी नई अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय श्री राम।